हाँ जी, कैसे हो आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। और अगर आप इस Channel पर नए हो तो Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अगर आप इस Channel पे पुराने हैं तो हमारी जो वीडियोज़ हैं उनको कंटिन्यूटी में देखते रहिए, क्योंकि इससे आपका भी बेनिफिट होगा और हमारा भी थोड़ा बहुत बेनिफिट हो जाएगा। हमारी कंटिन्यूटी बनी रहेगी, आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। हाँ, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट है बात यहाँ पे जो डिस्कस करनी चाहिए मुझे, कि जैसे बीसीआई अभी थ्री ईयर के एक्सपीरियंस के रिगार्डिंग बातचीत चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने अपने आप को एज ए पार्टी इम्प्लीट करने की बात कही है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को ये सजेशन देना चाहूँगा, जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो प्रिपेयर कर रहे हैं जुडिशरी के लिए, देखिए ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी यार लाइफ में, अपनी, अपना काम है प्रिपरेशन करना, और जो आपका काम है उसको आप हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स के साथ कीजिए। और एक चीज़ हमेशा लाइफ में याद कीजिएगा, जो मेहनत आप करोगे ना उस मेहनत का फल आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलेगा। कोई माई का लाल नहीं रोक सकता आपको वो चीज़ अचीव करने में। थ्री ईयर का एक्सपीरियंस ले भी आएंगे तो क्या हुआ भैया, तीन साल के बाद तो हमारा ही है जो कुछ है, हमने तैयारी कर रखी है, प्रिपरेशन बहुत अच्छी है। और काफ़ी एग्ज़ाम ऐसे होते हैं जैसे एपीपी का एग्ज़ाम है, वहाँ तो नहीं मांगते प्रैक्टिस, वहाँ पे आप अपीयर हो सकते हो। और जो जुडिशरी की प्रिपरेशन करता है बच्चा, वो प्रैक्टिस अगर करने जाएगा तो प्रैक्टिस में भी बहुत अच्छा करेगा, वो ना फोर्ट डालेगा प्रैक्टिस में भी। तो मैं तो यही कह रहा हूँ, अपने माइंड को उस चीज़ से इतना अफेक्टेड मत कीजिए कि, और उन चीज़ों में क्यों इंडल्ज हो रहे हो यार। हमारा काम है प्रिपरेशन करना, हमें नहीं इंडल्ज होना। वहाँ सुप्रीम कोर्ट हो पहले ही इंडल्ज हो रखा है, बहुत अच्छे अच्छे लॉयर इंडल्ज हो रखे हैं उस चीज़ों में, हमें क्यों इंडल्ज होने की ज़रूरत है। तो एक बस सिंपल सी ओपिनियन है मेरी, एक सिंपल सी सजेशन आप लोगों को, अपने चित्त को शांत करके जो आप प्रिपरेशन कर रहे हो इस प्रिपरेशन को एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ कंटिन्यू रखिए। ज़्यादा नेगेटिविटी नहीं लानी दिमाग में, तीन साल का हो जाएगा तो क्या होगा, नहीं होगा तो क्या होगा, क्यों सोच रहे हो? आपके हाथ में है नहीं है, आप उसको डिसाइड कर सकते हो नहीं कर सकते। आपके हाथ में क्या है, प्रिपरेशन करना है आपके हाथ में, तो प्रिपरेशन कीजिए, ज़्यादा मत सोचो उस चीज़ के बारे में। अपना माइंड सेटअप जो बना रखा है आपने, प्रिपेयर करना है, जुडिशरी एग्ज़ाम क्लियर करना है, आज नहीं तीन साल बाद करना है तो करना है। कोई चीज़ नहीं रोक सकती आपको। जो आपने हार्डवर्क किया उस वो आपको पे ऑफ करेगा एक दिन, डेफिनेटली करेगा। ठीक है, जुडिशरी में नहीं कर पाएगा, जज नहीं बन पाओगे तो क्या हो जाएगा भाई। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं लाइफ में जहाँ आप बहुत अच्छे सक्सेसफुल एक इंसान बन सकते हो, कामयाब इंसान बन सकते हो। और कामयाबी सिर्फ इस चीज़ से नहीं देखी जाती आप कितना कमाते हो, नहीं, इस चीज़ से कभी भी नहीं देखी जाती। आपका माइंड सेट कैसा है, आपका नज़रिया क्या है सक्सेस को देखने का। ठीक है, तो मैं यही सजेस्ट करूँगा, अपने चित्त को शांत रखो, चित्त, ठीक है, ज़्यादा नहीं सोचना, रिलैक्स, प्रिपेयर करो, रिवीजन करो। ठंड का मौसम है, बढ़िया गर्मा गर्म कॉफ़ी बनाओ, कॉफ़ी का मग लो अपने साथ में और अपनी रिवीजन करो, बहुत अच्छा टाइम है पढ़ने का। ठीक है, तो चलिए आज डिस्कस करते हैं हम हमारे करंट अफेयर की सीरीज कॉन्टीन्यूटी में चल रही है। फिफ्थ एंड सिक्स जनवरी की करंट अफेयर हम डिस्कस करेंगे वीडियो में। प्रीवियस वीडियोस आपको ऑलरेडी मिल जाएंगे हमारे यूट्यूब Channel पे, प्लेलिस्ट बनी हुई है करंट अफेयर की सारी की सारी, जो दिसंबर से हमने स्टार्ट की बेसिकली ये सीरीज। तो आज का जो फर्स्ट करंट अफेयर है हमारा वो है बेसिकली Denmark's Oscar nominee Another Round to be opening movie at 51st International Film Festival of India in Goa. जो Thomas Vinterberg's Another Round starring Mads Mikkelsen will be the opening film at 51st International Film Festival of India. ये जो मूवी है अनदर राउंड, ये आपकी वहाँ पे फर्स्ट फिल्म होगी जिससे ओपन होगा आपका 51st International Film Festival of India जो कि गोवा में किया जा रहा है। It will close with Indian premiere of historical drama Wife of a Spy by Kiyoshi Kurosawa, who bagged Silver Lion for Best Director at Venice Film Festival. And the festival will also mark world premiere of Mehrunisa. Mehrunisa ये भी एक मूवी है जिसका वर्ल्ड प्रीमियर किया जाएगा इस फेस्टिवल के अंदर। बस ये याद रखना है कि इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल आपका इंडिया में जहां गोवा में सेलिब्रेट किया जा रहा है आपका fifty first international film festival. Next देखिए, Punjab CM unveils mobile app Digi Nest to ensure digital access to state government directory. DigiNest will enable citizens to check department-wise contact numbers of various officers, help them reach out with ease by calling or by email. Previously, PR Insight was launched to monitor feedback and improve delivery of citizen-centric services. और पंजाब के सीएम है कैप्टन अमरिंदर सिंह। ठीक है, ये पंजाब वालों के लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है, बाकी करंट अफेयर का मैटर था। ये देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। Assam Rifles Public School Shillong becomes the first Khelo India sports school from North East. North East का जो ये फर्स्ट स्कूल है आसाम राइफल्स पब्लिक स्कूल, ये पहला स्कूल बना है जो कि first Khelo India sports school है नॉर्थ ईस्ट का। The government shall now bear the expenses for talented sports students of the school in terms of lodging, boarding, education expenses, competition exposure, insurance and medical, sports training and support, uh, salary of coaches and support staff, etc. 9 sports schools have been approved across the country. पूरे हमारे इंडिया के अंदर 9 स्कूलों को अप्रूव किया है इस चीज़ के लिए, और नॉर्थ ईस्ट का ये एक सिंगल स्कूल है आसाम राइफल्स पब्लिक स्कूल जो कि शिलोंग में है। नेक्स्ट देखिए, Bajaj Auto now world's most valuable two wheeler brand crosses rupees 1 lakh crore market cap mark. तो 1 लाख क्रॉस कर चुका है बजाज ऑटो जो है आपका world's most valuable two wheeler brand बन चुका है। It became the first two wheeler company, ये पहली ऐसी टू व्हीलर कंपनी है globally to cross a market capitalization of rupees 1 lakh crore around USD 13.6 billion. Bajaj Auto has achieved this milestone as it celebrates the 75th year of its operation. और बजाज ऑटो का हेडक्वार्टर है आपका पुणे में। चेयरमैन है राहुल बजाज, फाउंडेड 1945 में इसको फाउंड किया गया था। तो बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है। वर्ल्ड की फर्स्ट आप कह सकते हो टू व्हीलर कंपनी है जिसका जो एक मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 1 लाख रुपीस करोड़ से अबव का हो चुका है। नेक्स्ट देखिए, Fortieth Indian scientific expedition to Antarctic launched. Uh, the uh, chartered ice glass vessel MV Wesley Godwin will begin this journey from Goa on Jan 5 and will reach Antarctic in 30 days. After leaving team of 40 members, it would return to India in April 2021, bringing back the winter team of preceding trip. Indian uh, Antarctic expeditions began in 1981. ये एक एक्सपीडिशन करवाते हैं जो इंडिया से लेके आपका अंटार्कटिक तक का होता है। ये करंट अफेयर का मैटर है, हमारे एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट थोड़ा देख लेना इसको। नेक्स्ट देखिए, Ramesh Pokhriyal Smriti Irani launch Toycathon 2021, Toycathon 2021 to promote manufacturing of indigenous toys. जो एक हम कह रहे थे, मोदी जी ने भी कहा था, आपके जो पीएम हैं उन्होंने भी कहा था कि इंडिया को एक टॉय हब हम बनाएंगे। Conceptualize new and innovative toys using local material which are economically affordable, safe and environment friendly. Two categories for online toys and another for physical toys. Students and faculty members participating can get rewards up to rupees 50 lakhs, and toy market in India is dollar one billion, but India imports 80% of toys. हम 80% टॉयज को इंपोर्ट करते हैं दूसरी कंट्रीज से, बट जैसे कहा जा रहा है कि हमारा मार्केट बहुत बड़ा है। नेक्स्ट देखिए, Boris Johnson cancels Republic Day visit to India over COVID nineteen crisis in UK, जो कि आपके 26 जैन को आने वाले थे बोरिस जॉनसन, उन्होंने कैंसिल कर दी अपनी रिपब्लिक डे की visit. It is cancelled in view of the pandemic which has escalated in UK because of the new variant of coronavirus. An invitation to be Republic Day chief guest is symbolic from the Indian government's perspective. UK was chosen for ties bost Brexit. Johnson would have been the sixth leader from UK to be the chief guest. Sixth leader होते ये, बट इन्होंने कैंसिल कर दिए, ये नहीं आ रहे एज ए चीफ गेस्ट हमारे रिपब्लिक डे के ऊपर। नेक्स्ट देखिए, world's largest floating solar project, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है जुडिशरी पॉइंट ऑफ व्यू से। World's largest floating solar project at Omkareshwar Dham in Madhya Pradesh to begin power generation by 2022-23। MP वाले स्टूडेंट्स के लिए भी स्पेसिफिकली काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। 600 megawatt solar energy project is to be constructed at Omkareshwar Dham, Narmada river, Khandwa के पास में, जहां electricity will be produced in about 2000 hectare water area. International Finance Corporation, World Bank and Power Grid have granted in principle consent for aid. Estimated investment in this project stands at rupees 3000 crore. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला है, बस हमें याद रखना है यहाँ पे world's largest floating solar project आपका ओमकारेश्वर धाम में है, जो कि मध्य प्रदेश में है, जो नर्मदा रिवर के ऊपर खंडवा में बनाया जाएगा, कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, Madhya Pradesh rolls out launch pad scheme to make youth self reliant. Launched by Women and Child Development Department of Boys and Girls coming out of child care institutions and having completed 18 years, 52 districts divided into 5 clusters with headquarters at Indore, Sagar, Gwalior, Jabalpur and Bhopal. District administration will provide space to open shops. 6 lakh will be provided for each launch pad installation. तो 6 लाख रुपए की एक स्कीम है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की कि यूथ को सेल्फ रिलायंट बनाया जा सके, जिसका नाम है लॉन्च पैड स्कीम, जिसके तहत आपको 6 लाख रुपीस मिलेंगे, आप अपनी एक शॉप ओपन कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए, Delhi government sets up academy to promote Tamil culture, to promote the South Indian language and culture in the capital. तो जो दिल्ली के आपके, अ, सीएम है अरविंद केजरीवाल, उन्होंने ये एक इनिशिएटिव लिया है। और यहाँ पे देखेंगे आप, appointed former municipal councillor and member of the Delhi Tamil Sangam N Raja as vice chairman of the academy. It will provide language courses. It will also celebrate and organise cultural festival, festivals for the people of Tamil Nadu. और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल हैं, डिप्टी सीएम है मनीष सिसोदिया। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि दिल्ली में अब एक अकेडमी खोली जा रही है जो तमिल कल्चर को कहीं ना कहीं प्रमोट करेगी एंड साउथ इंडियन लैंग्वेजेस और उसके कल्चर को capital city of India Delhi के अंदर प्रमोट करने का काम करेगी। तो this is all about of fifth and six January. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। इसकी पीडीएफ आपको at the end of this month telegram group में हमारे मिल जाएगी। और कोई सजेशन है तो प्लीज़ आप सजेस्ट करके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और हाँ, टेंशन नहीं लेनी यार, बीसीआई अपना काम करिए, हमारा काम है प्रिपरेशन करना, हम प्रिपरेशन करते रहेंगे और बहुत अच्छी प्रिपरेशन करेंगे। लाइफ में कामयाब होना है, कामयाब भी अपनी अपनी नज़र में अलग अलग होती है। आपके लिए कामयाब होना कुछ और है, मेरे लिए कुछ और है। तो बस मैं तो ये कहना चाहता हूँ, चित्त को शांत करके अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, see you, good bye. और हाँ, संडे को सीपीसी का टेस्ट होगा टेन थर्टी पे, जो आपका मॉक टेस्ट जैसे होता है हर Sunday, live mock test YouTube पे टेन थर्टी पे होगा, ठीक है। चलिए बाय।